बच्चों, ये है रिवीजन सीरीज जिसमें हम लोग नवोदय विद्यालय और सैनिक स्कूल के कंप्लीट सिलेबस का रिवीजन करने वाले हैं। एक लेक्चर में मैं एक चैप्टर रिवाइज आपका करवा दूंगा, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उनकी मैं प्रैक्टिस आपको करवा दूंगा इसी लेक्चर में, यानी हर एक लेक्चर में एक एक चैप्टर की प्रैक्टिस हम लोग करते जाएंगे। और भी अधिक प्रैक्टिस आपको करना है बच्चों तो द्रोण स्कूल का ऐप आप डाउनलोड कर सकते हो। ये है हमारा द्रोण स्कूल का ऐप जो कि प्ले स्टोर पे अवेलेबल है। इसमें मॉक टेस्ट की सीरीज अवेलेबल है। तो जैसे ये सैनिक का मॉक टेस्ट का सीरीज है हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों में। ये नवोदय विद्यालय का मॉक टेस्ट का सीरीज है, 50 मॉक टेस्ट सीरीज navodaya vidyalaya के लिए है, 25 मॉक टेस्ट सीरीज भी है हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में। इसमें कैसा आपको मॉक टेस्ट दिखेगा ये मैं दिखाता हूँ। जैसे इस तरीके से आपकी रैंकिंग दिखेगी, जब आप मॉक टेस्ट दे लोगे तो इस तरीके की रैंकिंग आपकी दिखेगी, ताकि आप एनालाइज कर पाओ कि आपका स्कोर क्या आ रहा है, आपकी रैंकिंग क्या आ रही है, आपकी स्ट्रेंथ और आपकी वीकनेसेस दिखेंगी, ताकि आप अपनी वीकनेस पे काम करके अपने आप को और इंप्रूव कर पाओ और इस exam को क्लियर कर पाओ। तो इस तरह का डैशबोर्ड दिखेगा जिसमें आप क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हो, मोबाइल में भी कर सकते हो और डेस्कटॉप पे भी ये क्वेश्चन सारे अटेम्प्ट कर सकते हो। अगर आप नवोदय विद्यालय की तैयारी कर रहे हो तो स्पेशली हमने ये क्रैश कोर्स अभी जल्द ही लॉन्च किया है, जल्द ही स्टार्ट किया है। इस क्रैश कोर्स में नवोदय विद्यालय के कंप्लीट सिलेबस को कम टाइम में हम लोग कवर करवा रहे हैं और बिल्कुल ही कम फी में। तो अगर आप एक बार कंप्लीट रिवीजन चाहते हो नवोदय विद्यालय के सिलेबस का तो इस क्रैश कोर्स में जरूर से एनरोल करें। सैनिक स्कूल के लिए सैनिक अल्फा थ्री बैच है हमारा, और नवोदय विद्यालय के लिए अगर कंप्लीट बैच चाहते हो तो अर्जुन बैच है हमारा, और इसके साथ साथ ही अर्जुन बैच के साथ साथ ये हमारा मॉडल पेपर की सीरीज है जो 50 मॉडल पेपर की सीरीज है। अगर आप 10% का डिस्काउंट चाहते हो तो exam 10 कूपन कोड का यूज कर लेना। exam 10 कूपन कोड हमारे ऐप में आप अप्लाई कर सकते हो। कैसे अप्लाई करना है बताता हूं। जो भी कोर्स खरीदना है सबसे पहले तो स्टोर सेक्शन में जाना और वो कोर्स सेलेक्ट करना। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप देखोगे तो exam 10 लिखा होगा, इस पे क्लिक कर देना। तो exam 10 पे जब क्लिक करोगे तो ये प्राइस आपकी कम हो जाएगी और बाय now पे फिर क्लिक करके आगे प्रोसीड कर सकते हो। यहाँ से आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है, फिर इस रेजर पे के ऑप्शन पे क्लिक करना है, तभी आप डिस्काउंट का लाभ उठा पाओगे। ध्यान रखना, रेजर पे के ऑप्शन पे क्लिक करना। उसके बाद से फिर किसी भी पेमेंट मेथड से आप पेमेंट करके इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो। ठीक है, किसी भी जानकारी के लिए six two six zero three double eight three six one पे कॉल या व्हाट्सएप करके आप हमसे जानकारी ले सकते हैं किसी भी बैच के बारे में। फिलहाल अभी ये वीडियो कंप्लीट देखो, बिल्कुल भी इसके स्किप मत करना, क्योंकि इससे तुम्हारा ही फायदा होगा, रिवीजन तुम्हारा ही होगा। सो एंजॉय द लेक्चर. बच्चों, इस लेक्चर में हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं लाभ और हानि यानी कि प्रॉफिट एंड लॉस की आरटीपी, यानी कि रिवीजन टाइम प्रैक्टिस वाली शीट। जैसा कि बेटा मैं हर, हर बार आपको कहता हूं कि जब भी ये सॉल्यूशन देखो उसके पहले कम से कम एक बार सॉल्व कर लिया करो। ये जो शीट है ना, एक बार डाउनलोड करके प्रिंट करा के या फिर ऐसे ही डिजिटल form में जैसे भी आप करना चाहो सॉल्व कर लिया करो और उसके बाद ही ये लेक्चर देखा करो, सॉल्यूशन देखा करो। इससे आपको ज़्यादा हेल्प मिलती है, आप ज़्यादा अच्छे से प्रैक्टिस कर पाते हो, है ना। लेकिन फिर भी चलो अभी तक नहीं सॉल्व किया है अगर, तो जैसा मैं हर बार कहता हूँ कि आपको सबसे पहले खुद ही सॉल्व करने की कोशिश करनी है, उसके बाद से मेरा सोल्यूशन देखना है। मैं कुछ ना कुछ ऐसे ट्रिक्स बताऊंगा, कुछ ना कुछ ऐसे तरीके, ऐसे टेक्निक्स बताऊंगा जिससे आपका टाइम कम लगेगा, ठीक है। तो पहले अपने तरीके से करना और फिर मेरा तरीका देखना। अगर लगता है कि उससे मुझे करना चाहिए तो उससे करना, वरना फिर अपने तरीके से करना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हमारा एम है बेटा टाइम कम लगना चाहिए हमारा, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे तभी टाइम कम लगेगा, ठीक है। So let's start with the question number one. Start करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। एक अलमारी का क्रय मूल्य पचहत्तर सौ है तथा विक्रय मूल्य अठहत्तर सौ पचहत्तर है, तो उस पर होने वाले लाभ तथा प्रतिशत लाभ बताइए। देखो बेटा, दिया हुआ है the cost price of cupboard is seventy five hundred and the selling price seventy eight hundred seventy five, then the profit and percentage profit. बेटा प्रॉफिट आपको पता है कि ये वाला हमारा एसपी है, है ना, और ये वाला हमारा सीपी है, तो एसपी में से सीपी माइनस कर देते हैं तो प्रॉफिट निकल जाता है। तो seventy eight hundred seventy five में से सेवेंटी फाइव हंड्रेड माइनस करोगे तो थ्री हंड्रेड सेवेंटी फाइव ये आपका निकल के आ जाएगा प्रॉफिट, ठीक। ये क्या निकल के आ गया, ये प्रॉफिट निकल के आ गया। परसेंटेज प्रॉफिट का फॉर्मूला बताओ बेटा। परसेंटेज प्रॉफिट का फॉर्मूला होता है profit upon CP into hundred. Profit हमारे पास है कितना, three seventy five upon cost price है seven five zero, seven five zero double zero है इंटू हंड्रेड। देखो यहां से हमने काटा डबल जीरो से डबल जीरो, ये खत्म कट गया, और ये हो गया बता बेटा सात पंचे पैंतीस, पाँच पंचे पच्चीस, तो ये पाँच परसेंट आ रहा है आपका आंसर, है ना। यानी अगर मैं परसेंटेज प्रॉफिट की बात करूं तो वो आएगा पाँच प्रतिशत, और नॉर्मल सिर्फ प्रॉफिट की बात करूं तो वो आएगा थ्री सेवेंटी फाइव रुपीज। तो ऑप्शन हो गया सी। आसान सवाल है, बोलो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एक दुकानदार एक सोफा चौबीस सौ नौ, चौबीस हजार नौ सौ दस में बेचता है और छह परसेंट का लाभ पाता है, तो दुकान के लिए उस सोफा की कीमत क्या है? दुकान के लिए उस सोफा की कीमत मतलब then what is the cost of that sofa for the shop या फिर फॉर the shopkeeper. तो दुकान के लिए पूछ रहा है, इसका मतलब ये पूछना चाह रहा है कि भैया एक काम करो, तुम सीपी बता दो, कॉस्ट प्राइस बता दो। सीधा सा सरल सा फॉर्मूला है कॉस्ट प्राइस का। कॉस्ट प्राइस का फॉर्मूला होता है एसपी और हंड्रेड अपॉन हंड्रेड और प्लस प्रॉफिट कितने का है, ये प्रॉफिट है आपका बेटा छह परसेंट का, तो हंड्रेड प्लस सिक्स, ठीक है। फॉर्मूला क्या है, मैं यहाँ फॉर्मूला लिख दे रहा हूँ, उसके बाद अप्लाई करेंगे, पहले फॉर्मूला लिख दे रहा हूँ। तो कॉस्ट प्राइस का जो फॉर्मूला होता है एसपी इंटू ब्रैकेट में हंड्रेड अपॉन हंड्रेड प्लस जो प्रॉफिट का परसेंटेज है वो यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। तो सेलिंग प्राइस है टू फोर नाइन वन जीरो और into hundred upon hundred plus profit percentage है छह परसेंट, तो प्लस सिक्स, ठीक है बेटा। यहां से देखो अगर इसको हम सॉल्व करें तो two four nine one zero into hundred upon one zero six, ठीक। यहां से जब इसको काटोगे तो ये कितना हो जाएगा, ये काट लो बेटा, ये जब आप काटोगे तो एक सौ छः से डायरेक्ट ही काटते हैं, चलो एक सौ छः दूना ये दो सौ बारह हो गया और आपका ये बचा thirty eight, thirty seven, three seventy one. तो अगर हम तीन बार में काट दें तो तीन सौ अट्ठारह, ठीक है, और ये हो गया फिफ्टी फाइव थ्री ज़ीरो छः पच्चीस तीस, तो यहाँ पाँच हो गया, ठीक। तो ये आपका आंसर आ रहा है twenty three thousand five hundred, सीधा सीधा आंसर आ रहा है बेटा, इससे काट दोगे तो आपका आंसर आ जाएगा twenty three thousand five hundred, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, बस एक फॉर्मूला लगाना था, ये वाला फॉर्मूला आप बड़े आसानी से इसको निकाल लोगे, या फिर गुरुजी के जंतर वाले से अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हो तो गुरुजी के जंतर वाले से एक बार लगा करके मुझको बताना, कमेंट सेक्शन में लिखना। ये क्वेश्चन देखो, प्रिया ने एक फ्रिज बारह हजार में खरीद कर तेरह हजार आठ सौ में बेच दिया, तो उस फ्रिज को कितने में बेचे कि जितना लाभ हुआ है उतनी ही हानि हो। अब ये जबरदस्ती नुकसान चाहती है अपना कि भाई बारह हजार में उसने खरीदा, प्रिया ने फ्रिज को बेच दिया तेरह हजार आठ सौ में बेटा, ठीक है। तो प्रॉफिट कितने का हुआ, देखो कितना ज्यादा कितना एक्स्ट्रा में उसने बेचा, तो एटीन थाउजेंड उसने एक्स्ट्रा अमाउंट लिए, एटीन हंड्रेड उसने एक्स्ट्रा अमाउंट लिए, यानी ये जो है प्रॉफिट आपका निकल आया। अब ये कह रहा है कि भाई ये बताओ कि कॉस्ट प्राइस क्या होगा जब उसको अट्ठारह सौ रुपए का ही लॉस करवाना है, अपना नुकसान करवाना है अट्ठारह सौ रुपए का। अच्छा जी, बड़ा शौक लगा इसको, बारह हजार में से आप अट्ठारह सौ माइनस कर दो, ठीक है। तो हमको पता है बेटा कि कॉस्ट प्राइस अगर लॉस हुआ है तो cost price is sorry selling price is equal to अगर लॉस हुआ है तो सीपी माइनस लॉस, ठीक है, इतने का ही उसको लॉस करवाना है, तो इसलिए बारह हजार माइनस अट्ठारह सौ कर दो, तो ये हो गया दस हजार दो सौ रुपये में जब वो बेचेगी तो उतने का ही लॉस होगा जितने का फायदा तेरह हजार आठ सौ में बेचने पर हुआ है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, पैंतालीस रुपया प्रति दर्जन की दर से केला बेचने पर दुकानदार को पांच रुपए का लाभ होता है, तो उसका लाभ प्रतिशत। बेटा सिंपल सवाल है ना, पैंतालीस रुपया प्रति दर्जन की दर से केला बेचने पर, तो ये है अपना एसपी, और पांच रुपए का लाभ होता है तो ये है प्रॉफिट। लाभ प्रतिशत निकालने के लिए, परसेंटेज प्रॉफिट निकालने के लिए हमको क्या करना पड़ता है, profit upon CP into hundred. अब हमको सीपी तो पता नहीं है बेटा, तो सीपी निकालने के लिए ये 45 में से 5 माइनस कर दो, तो CP is equal to SP minus profit, तो ये हो गया एसपी है आपका 45 और पांच रुपए का प्रॉफिट हुआ है, तो सीपी निकल के आ गया 40, ठीक है। सीपी 40 निकल के आ गया तो प्रॉफिट हुआ है 5 और सीपी है 40 इंटू हंड्रेड कर दो, बड़े आसानी से आपका आंसर निकल के आ जाएगा, ठीक है। बीस दूना चालीस और बीस पच्चीस सौ यानी कि साढ़े बारह परसेंट का आपको प्रॉफिट हो रहा है, दुकानदार को साढ़े बारह परसेंट का लाभ हो रहा है। अगला सवाल देखो, ये क्वेश्चन आसान सा क्वेश्चन है। कह रहा है विवेक एक टीवी को उसके अंकित मूल्य के सात बटा दस में खरीदता है तथा इसे अंकित मूल्य से चालीस परसेंट अधिक पर बेचता है, तो अच्छा हरीश का लाभ प्रतिशत, ओह इधर विवेक दिया इधर हरीश, मैं इसको करेक्ट कर लूंगा बेटा, विवेक इधर भी लिख लो, मतलब वही आदमी है, विवेक हरीश कोई अलग नहीं है, यहाँ पे विवेक लिख लेना।
ठीक, तो विवेक क्या करता है, किसी टीवी के अंकित मूल्य के सात बटा दस में खरीदता है और चालीस परसेंट ज्यादा पर बेच देता है। समझो बात समझो, ये कहने का मतलब यह है कि किसी टीवी का दाम लिखा हुआ है कि दस रुपया है, ठीक, और अंकित सात बटे दस में खरीद लेता है, मतलब अंकित खरीद लेता है या विवेक, विवेक है ना यहाँ, ठीक है, तो विवेक खरीद लेता है सात रुपए में, मतलब यहाँ लिखा है, एक मिनट बेटा ये पेंसिल डिस्चार्ज हो गई, जस्ट मिनट, दो मिनट का समय दो मुझे। हाँ तो बेटा पेंसिल मैंने चार्ज कर लिया जस्ट थोड़े टाइम के लिए, इतने में काम अपना चल जाना चाहिए। देखो तो ये कहना यह चाह रहा है कि भाई अगर दस रुपए, दस रुपए अगर अंकित मूल्य था तो उसने सात रुपए में खरीद लिया, ठीक है। अच्छा, अब सात रुपए में खरीदा है बेटा, और आगे कहता है कि अंकित मूल्य से चालीस परसेंट अधिक पर बेचता है, यानी अंकित मूल्य तो दस रुपया है, दस परसेंट का चालीस परसेंट निकालोगे, दस, सॉरी अंकित मूल्य दस रुपया है, दस का चालीस परसेंट निकालोगे तो आएगा चार रुपया, यानी कि ये चार रुपया अधिक पे बेचता है, यानी ये बेचता है चौदह रुपए में, है ना। खरीदा कितने में, सात रुपए में, बेच कितने में रहा है, चौदह रुपए में। बेटा सीधा दुगना पे बेच रहा है ना, यानी कि सात का खरीद करके चौदह में बेच रहा है, तो हम लोग ये कह सकते हैं कि सात रुपए का प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। सात रुपए का प्रॉफिट, परसेंटेज प्रॉफिट हंड्रेड परसेंट का प्रॉफिट उसको हो रहा है, क्योंकि सात में खरीदा और सात का प्रॉफिट है ना, तो सात पे सात यानी सौ परसेंट का प्रॉफिट उसको हो रहा है। ये देखो ये वाला पढ़ो, एक दुकानदार ने पचास किलो चावल से भरी एक बोरी चार हजार में खरीदी तथा उसे दुकान तक ले जाने में ढाई सौ रुपये मजदूरी पर खर्च किए। यदि दुकानदार पचासी रुपये प्रति किलो के हिसाब से चावल बेचता है तो कितने प्रतिशत का लाभ या हानि हुआ। Shopkeeper bought a sack full of 50 kg rice for 4000 and spent rupees 250 on wages to take it to the shop. If the shopkeeper sells the rice at 85 rupees per kg, then what, uh, what is the percentage profit or loss he made? देखो बेटा ये कह रहा है पचास किलो चावल की एक बोरी थी, चार हजार में खरीदा और ढाई सौ रुपये मजदूरी पे खर्च कर दिए, तो उसका टोटल सीपी मिला के कितना हो जाएगा बेटा। पचास किलो चावल की बोरी थी, उसने खरीदा चार हजार में और प्लस ढाई सौ मजदूरी पे खर्चा कर दिए, तो कॉस्ट प्राइस ये दोनों मिला करके कैलकुलेट होगा ना, तो सीपी is equal to चार हजार दो सौ पचास हो गया। अब क्या कह रहा है कि एटी फाइव रुपीज पर केजी के हिसाब से उसने चावल बेच दिया, ठीक। तो अगर वो मान लो कि पचास किलो उसके पास था, एटी फाइव के हिसाब से चावल बेचा बेटा, तो कितने रुपए का चावल उसका बिका बोलो। ये हो जाएगा एक सौ सत्तर, सत्रह सौ, कितना, पाँच पच्चीस पच्चीस, ये जीरो, पाँच पच्चीस दो, पाँच चालीस दो, बयालीस, बयालीस सौ पचास रुपए का उसका चावल बिका, ठीक है। अब जरा सोचो यहाँ बेटा कि वो बयालीस सौ पचास रुपए का उसका लागत ये लगा था ना, उसने कुल मिलाकर के उसने इतना खर्चा किया था और बेच भी इतने में रहा है, तो यानी हम क्या कह सकते हैं, हम ये कह सकते हैं कि ना ही प्रॉफिट हुआ, नीदर प्रॉफिट नॉर लॉस, ठीक है, प्रॉफिट भी नहीं हुआ और लॉस भी नहीं हुआ, मतलब उसने अपना जो मूल्य उसने चुकता किया था इसके लिए वो वापस पा लिया, ठीक है, प्रॉफिट भी नहीं हुआ और लॉस भी नहीं हुआ।
तो न ही लाभ ना हानि, देखो निदर प्रॉफिट नॉर लॉस। ये देखो अगला क्वेश्चन क्या कहता है, क्या कहता है सवाल कि एक व्यक्ति ने पैंतालीस रुपए प्रति दर्जन के भाव से केले खरीदे तथा पांच रुपए प्रति केले के भाव से बेचे, सौदे में उसका लाभ या हानि प्रतिशत। पैंतालीस रुपए प्रति दर्जन के हिसाब से खरीदता है, यानी पैंतालीस रुपए में खरीदा बारह केला, तो एक केले का दाम पैंतालीस बटे बारह, यानी कि ये हो गया बारह तीन छत्तीस और नौ जीरो, तो ये कितना हो जाएगा बारह सते चौरासी, थ्री पॉइंट सेवन और छः जीरो तो बारह पंचे साठ, तो एक केले का दाम हो गया three point seven five rupees. ठीक है, ये एक केले का मूल्य है three point seven five rupees. एक केला उसने खरीदा इतने में और बेच रहा है पांच रुपए में, तो यहां से हम देखते हैं बेटा कि उसका प्रॉफिट जो हो रहा है एक केले के ऊपर वो हो रहा है five minus three point seven five. एक केले के ऊपर जो प्रॉफिट हो रहा है one point two five rupees का प्रॉफिट हो रहा है। परसेंटेज प्रॉफिट निकालने के लिए क्या करते हैं, वन पॉइंट टू फाइव का प्रॉफिट हो रहा है और कितने के ऊपर, तो वो हो रहा है थ्री पॉइंट सेवन फाइव के ऊपर, तो three point seven five into hundred कर देंगे। समझ में आ रही है बात? अभी देखो तीन बार में कट जाएगा, यानी कि हंड्रेड बाई थ्री, यानी कि thirty three point three three percent का प्रॉफिट उसको मिल गया। यहां से सॉल्व करोगे जब तो ये आ जाएगा बेटा thirty three point three three percent का प्रॉफिट आ जाएगा। ठीक, अगला क्वेश्चन देखो कितने क्वेश्चन है देखते हैं बेटा, let's see, हमारे पास है टोटल बाईस क्वेश्चन, कर लेंगे धीरे धीरे, आराम से करना है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई जल्दीबाजी नहीं है। ये देखो, आशीष एक निवेश पर बीस परसेंट का लाभ अर्जित करता है, जबकि एक अन्य निवेश पर बीस परसेंट की हानि होती है। यदि उसके दोनों निवेश तीन संबंध एक के अनुपात में हो तो उसका लाभ या हानि प्रतिशत ज्ञात कीजिए। Ashish makes a profit of twenty percent on one investment and, uh, there is a loss of twenty percent on another investment. If his two investment are in the ratio three is to one, then find the his loss, find his loss percent. देखो सिंपल सा सवाल है, कैसे लगाएंगे। उसका इन्वेस्टमेंट तीन और एक का रेशियो में है, तीन और एक के रेशियो में, तो एक को मान लो तीन सौ रुपया, एक को मान लो सौ रुपया, है ना। पहले पे बीस परसेंट का लाभ हुआ तो तीन सौ पे बीस परसेंट का लाभ निकालोगे तो सिक्सटी परसेंट का प्रॉफिट हो गया। दूसरे पे बीस परसेंट का, बीस परसेंट की हानि हो गई तो बीस परसेंट की हानि होगी तो ट्वेंटी रुपीज का उसको नुकसान हो गया। तो पहले पे उसको फाइनल रिटर्न मिला तीन सौ और साठ, यानी कि तीन सौ साठ। दूसरे पे फाइनल रिटर्न मिला हंड्रेड माइनस ट्वेंटी कर दोगे चूंकि ये लॉस हुआ है, तो दूसरा वाला अस्सी कमाया दूसरे पे। दोनों मिला करके उसने कितना कमाया बेटा, तीन सौ साठ और अस्सी मिला करके दोनों को जोड़ोगे तो ये हो जाएगा चार सौ चालीस रुपया उसने कमाए। लेकिन इन्वेस्ट कितना किया था, तीन सौ और सौ, टोटल इन्वेस्ट किया था चार सौ रुपया, समझे, तीन सौ और सौ को जोड़ दोगे, ये टोटल इन्वेस्टमेंट है। एक इन्वेस्टमेंट पे बीस परसेंट का प्रॉफिट हो गया तो साठ रुपए का प्रॉफिट हो गया, यानी कि तीन सौ साठ कमा लिया टोटल, मतलब आया फाइनल रिटर्न। और एक पे बीस परसेंट का लॉस हो गया तो हंड्रेड माइनस ट्वेंटी यानी कि फाइनल अस्सी मिला उसको। ये दोनों को जोड़ करके फाइनल उसको प्राप्त हुए चार सौ चालीस, लेकिन फाइनल उसने पैसे लगाए थे चार सौ रुपए, ठीक है। तो चार सौ रुपए उसने लगाए थे और उसको मिला चार सौ चालीस रुपया।
फाइनली। तो आपको यहाँ देखो चालीस रुपए ज्यादा मिला उसको, चालीस रुपए ज्यादा मिला यानी कि उसका लाभ क्या है, चालीस रुपए है। लेकिन जब परसेंटेज लाभ निकालोगे तो क्या होगा बेटा, चालीस और सीपी मतलब जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट है वो चार सौ है इंटू हंड्रेड, तो बराबर दस परसेंट का आपका उसका लाभ हो जाएगा यानी कि प्रॉफिट, ठीक है, टेन परसेंट प्रॉफिट। अगला क्वेश्चन देखो, एक व्यक्ति एक, एक हेडफोन को बीस परसेंट के लाभ पर तथा दूसरे को दस परसेंट की हानि पर बेचता है, दोनों स्थितियों में विक्रय मूल्य अठारह सौ, प्रत्येक का मूल्य क्रमशः। बेटा ये क्वेश्चन छोड़ दो, इसको मत करना, ये आपके exam से रिलेटेड है नहीं, ठीक है। एक इसमें तब कर सकते थे जब दोनों में बीस बीस परसेंट का रहता तो वो आसानी से हो जाता है एक्स स्क्वायर बाई हंड्रेड, तो इतने लेवल का क्वेश्चन करने की आपको जरूरत नहीं है, इसको छोड़ दो। ये वाला देखो, दो बकरी में से प्रत्येक को बारह हजार में बेचा जाता है, एक बकरी को बीस परसेंट लाभ तथा दूसरी को बीस परसेंट हानि। हाँ अब ये देखो, ये सवाल कर सकते हो। वही मैंने कहा कि अगर एक में सेम परसेंट का लाभ और सेम परसेंट की हानि दूसरे पे हो रही हो, ठीक है, तो प्रतिशत लाभ या हानि जो होगा बेटा उसमें ध्यान रखना कि हमेशा लॉस ही होगा, और लॉस हमेशा कितना होगा, X square by hundred percent का लॉस होगा, ठीक है। एक्स का मतलब यहाँ पे बीस है, तो बीस, बीस स्क्वायर बाई हंड्रेड यानी कि चार सौ बटे सौ यानी कि चार परसेंट का लॉस होगा, कभी भी प्रॉफिट नहीं होगा, चार परसेंट का लॉस, ऑप्शन बी। समझ में आ रही बात? ये ये ट्रिक तब काम करेगी बेटा जब एक पे सेम परसेंट का लॉस हो रहा हो और एक पे सेम परसेंट का प्रॉफिट हो रहा हो। जैसे यहां देखो, एक पे बीस परसेंट का लाभ, दूसरे पे बीस परसेंट की हानि, और प्रत्येक का विक्रय मूल्य समान हो। कंडीशन क्या है, सेम परसेंट का एक पे लाभ, एक पे सेम परसेंट की हानि, और दोनों का विक्रय मूल्य समान हो, ये कंडीशन रहनी चाहिए, तब ये फॉर्मूला काम करेगा कि लॉस हमेशा होगा X square by hundred percent का, ठीक है। कोई दूध वाला दूध खरीदता है, यदि उसे पंद्रह रुपये प्रति लीटर बेचता है तो एक सौ बीस रुपये की हानि होती है, और बीस रुपये प्रति लीटर की भाव से बेचता है तो अस्सी रुपये का मुनाफा होता है। कितना दूध खरीदा था बेटा, मान लो कि उसने एक्स लीटर दूध खरीदा, ठीक, जब वो पंद्रह के हिसाब से बेचता है तो एक सौ बीस रुपये की हानि हो जाती है। अच्छा जी, तो आप ऐसे समझो ना कि और बीस के हिसाब से बेचता है तो अस्सी रुपये का मुनाफा हो जाता है। यानी आप समझो बेटा, अस्सी का मुनाफा होता है और एक सौ बीस की हानि होती है, तो ऐसे एक लाइन बना लो, यहाँ पे कॉस्ट प्राइस लिख लो, ठीक है। अस्सी का मुनाफा मतलब अस्सी यहाँ, एक सौ बीस की हानि मतलब एक सौ बीस यहाँ, इन दोनों ये ये माइनस एक सौ बीस है चूंकि हानि हुई है, और ये प्लस अस्सी है, तो दोनों के बीच का डिफरेंस क्या हो गया बेटा, eighty minus minus one twenty, यानी कि दोनों का अंतर आपका निकल के आ जाएगा दो सौ रुपये, ठीक। तो दो सौ रुपये दोनों का अंतर है। अब ऐसे समझो कि ये जो दोनों का अंतर है ना, वो ये पंद्रह रुपए और बीस रुपए का अंतर सबसे पहले लिखा निकालो, तो बीस माइनस पंद्रह पाँच आया, ठीक, पाँच का दो सौ में भाग दे दो तो ये चालीस हो गया, तो एक्स is equal to चालीस लीटर दूध उसने खरीदा था। वैसे बहुत शॉर्टकट में मैंने बता दिया, ये शायद तुमको समझ में नहीं आया होगा, कोई बात नहीं बेटा, इसको आपको करने की जरूरत भी नहीं है ज़्यादा, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन इसीलिए मैं इसको छोड़ रहा हूँ, बाकी करना चाहो तो इस तरीके से कर सकते हो, ठीक।
अगला क्वेश्चन देखो। अच्छा इस पे एक बार वेरीफाई कर लेते हैं। जैसे मान लो 40 लीटर अगर उसने दूध खरीदा, बेटा समझना मेरी बात, 40 लीटर दूध खरीदा था उसने अगर मान लो, तो अगर वो 15 के हिसाब से बेचता है, पंद्रह रुपए के हिसाब से बेचता है, ठीक है, तो छह सौ रुपये उसको मिलते हैं। तो ये कह रहा है एक सौ बीस रुपये की हानि हो गई, मतलब साढ़े सात सौ का टोटल खरीदा होगा। और अगर वो बीस के हिसाब से बेचता है तो आठ सौ रुपये मिलेगा। तो आठ सौ में देखो, अगर वो सात सौ बीस का खरीदा है तो आपको दिख रहा है कि आठ सौ में बेचने पर अस्सी रुपये का मुनाफा हो रहा है, है कि नहीं। लेकिन ये बहुत हार्ड क्वेश्चन है बट आपके लेवल पे बहुत हार्ड क्वेश्चन है, इसमें कुछ क्वेश्चन एक्स्ट्रा डल गए हैं तो मैंने जानबूझ के वैसे डाले हैं कि आप चाहो तो प्रैक्टिस कर सकते हो, लेकिन ज़रूरत नहीं है। ये छोड़ देना, ये वाला क्वेश्चन छोड़ देना और ये वाला छोड़ देना, कहाँ गया, हम्म, हाँ ये वाला छोड़ देना, है ना। ये भी हार्ड ही है, आपके लेवल का है नहीं है फालतू में, क्योंकि exam टाइम में बताना, ये रिवीजन टाइम है तो रिवीजन टाइम में ऐसे ही क्वेश्चन करेंगे जो exam में आएगा। ये देखो, ये वाला क्वेश्चन मैंने आपको कराया है, 120 में 24 पेन खरीद करके 30 में 50 पेन बेच देता है। तो बेटा बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा रुपया, सबसे पहले रुपयों को रखना है। ट्रिक ये लगानी है कि 120 रुपये में 24 पेन खरीदता है और 30 रुपये में 5 पेन बेच देता है। तो आप ऐसे करो, 20 और 24 का मल्टीप्लाई कर लो, 120 और 5 का मल्टीप्लाई कर लो, तो 120 एंड 5 का मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा 600, और 24 और 30 का मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा 720। यानी ये जो 600 है ये सीपी हो जाएगा और जो ये 720 आ रहा है वो एसपी हो जाएगा। देखो बेटा प्रॉफिट हो रहा है, चूंकि एसपी जो है सीपी से बड़ा है, तो प्रॉफिट कितने का हुआ, 720 माइनस 600, प्रॉफिट हो गया 120 का। परसेंटेज प्रॉफिट निकालना चाहते हो मास्टर, बिल्कुल निकल जाएगा। 120 अपॉन जो सीपी है वो है 600 रुपया, तो 600 और गुना हो गया 100, यानी 20% का यहाँ से काट पीट लोगे तो 20% का प्रॉफिट उसको हो रहा है। ठीक, ये ट्रिक याद रखना, बाप बड़ा ना भैया सबसे बड़ा रुपया, तो सबसे पहले रुपयों को रखना है कि कितने रुपए में कितना पेन खरीदा उसने। 120 में 24 खरीदा और 30 रुपए में 5 उसने बेच दिया। ठीक है, ये देखो बेटा तेरहवां क्वेश्चन देखो, अमित ने 40 रुपया प्रति दर्जन के हिसाब से 8 दर्जन बल्ब खरीदे, भाव कम हो जाने के कारण 35 रुपया प्रति दर्जन के हिसाब से 6 दर्जन और 27 रुपया प्रति दर्जन के हिसाब से 2 दर्जन बल्ब बेचे, प्रतिशत हानि ज्ञात कीजिए। देखो बेटा 40 रुपये प्रति दर्जन के हिसाब से 8 दर्जन खरीदा, तो क्रय मूल्य टोटल कितना हो गया, 40 रुपए एक दर्जन का 8 दर्जन खरीदा तो 320 रुपए का टोटल उसने खरीदा, भाव कम हो गया तो 35 रुपए एक दर्जन के हिसाब से 6 दर्जन उसने बेचा, तो 35 गुना 6 प्लस 27 रुपये एक दर्जन के हिसाब से 2 दर्जन बेचा, तो 27 गुना 2, तो ये कितना हो जाएगा, छह पंजे तीस, तीन छह त्रिक अठारह, तीन इक्कीस, दो सौ दस और प्लस सत्ताईस गुना ये चौवन हो गया। ठीक, दो सौ दस प्लस चौवन ये हो गया टू सिक्सटी फोर, यानी उसने खरीद, ये टू सिक्सटी फोर उसका सेलिंग प्राइस है, उसने खरीदा 320 में, बेचा 264 में, तो लॉस हुआ ना बेटा, कितने का लॉस हुआ, 320 माइनस टू सिक्सटी फोर, यानी उसको लॉस हुआ 36 और 20 56 रुपए का लॉस हो गया, है ना। परसेंटेज लॉस निकालना चाहते हो तो 56 अपॉन क्रय मूल्य 320 था तो 320 गुणे सौ। यहाँ से परसेंटेज लॉस निकल जाएगा, जीरो से जीरो गया और चार से कट ही जाएगा तो चार बटे बत्तीस और चार एक चार, चार चौको सोलह, चौदह, तो ये हो जा हो जाएगा बेटा चार दो चौके आठ और दो सत्ते चौदह, तो ये हो गया सेवेंटी बाई फोर परसेंट, ठीक है। चार से भाग दे दो यार, तो चार से काटोगे तो ये हो जाएगा चार एक चार और चार सत्ते अट्ठाईस, सत्रह दशमलव पाँच परसेंट का लॉस उसको हो गया, ऑप्शन ए, ठीक है। अस्सी अनार बेचने पर एक फल विक्रेता को बीस अनारों के विक्रय के मूल्य के बराबर, ये भी छोड़ दो बेटा, इस क्वेश्चन को छोड़ देना, ठीक है, इसको छोड़ देना, इसको नहीं करना है। ये देखो, ये किसी मोबाइल को पचहत्तर सौ में बेचने से हुआ लाभ बहत्तर सौ में बेचने पर हुई हानि का पांच गुना है, ठीक है। मोबाइल का क्रय मूल्य है। The profit made by selling a mobile for rupees seventy five hundred is five times the loss on selling it for seventy two hundred. देखो समझाता हूं, ऐसे कर लो बेटा, बीच में सीपी लिखो, क्रय मूल्य, ठीक है। बहत्तर पचहत्तर सौ में बेचा तो लाभ हुआ, यानी कि सेवेंटी फाइव हंड्रेड इधर लिखो, और बहत्तर सौ में बेचा तो हानि हो गई उसको, तो बहत्तर सौ इधर लिख लो, ठीक है। कह रहा है भाई कि पचहत्तर सौ में बेचने पे जो लाभ हुआ वो कितना हानि के बराबर था, बहत्तर सौ में जो हानि हुई उसके पांच गुने के बराबर था। तो मान लो बहत्तर सौ में जब उसने बेचा सेवेंटी टू हंड्रेड में, तो उसको एक्स रुपए का नुकसान हुआ। तो जब वो पचहत्तर सौ में बेचेगा तो उसको फाइव एक्स का फायदा होगा, चूंकि पांच गुना फायदा हुआ है। किसके तुलना में? इस लॉस के तुलना में। बेटा समझो, जब उसने सेवेंटी टू हंड्रेड में बेचा तो उसको लॉस हुआ, जब उसने सेवेंटी फाइव हंड्रेड में बेचा तो उसको प्रॉफिट हुआ। इसका कितना गुना प्रॉफिट है? फाइव, पांच गुना, तो पांच एक्स हमने मान लिया। इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करते हैं देखो, बहत्तर सौ और पचहत्तर सौ, seventy five hundred minus twelve seventy two hundred कर दो तो ये तीन सौ आ गया। तो तीन सौ बराबर तुमको कर देना है फाइव एक्स प्लस एक्स, यानी कि सिक्स एक्स के बराबर, और यहां से एक्स की वैल्यू आ जाएगी फिफ्टी, एक्स की वैल्यू आ गई है फिफ्टी। अब एक काम करो, यहां पे आप हो अगर तो यहां लॉस हो रहा है, इससे आगे एक्स बढ़ जाओगे तो क्रय मूल्य पे पहुंच जाओगे। आपसे क्रय मूल्य ही तो पूछ रहा है, यानी कि सेवन सेवेंटी टू हंड्रेड में आपको फिफ्टी ऐड कर देना है। फिफ्टी कौन? एक्स की वैल्यू। फिफ्टी कौन है बेटा? एक्स की वैल्यू है। फिफ्टी क्या है? एक्स की वैल्यू है। एक्स हम इसमें क्यों जोड़ रहे हैं? क्योंकि हम इससे एक्स पीछे हैं, एक्स दूरी पीछे हैं। अगर एक्स जोड़ दें तो कॉस्ट प्राइस पे पहुंच जाएंगे, है ना। तो सेवन टू हंड्रेड और प्लस फिफ्टी, यानी कि सेवेंटी टू हंड्रेड फिफ्टी हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, किसी दुकानदार को चौंतीस रुपए के भाव से चीनी बेचने पर पंद्रह परसेंट का नुकसान होता है। किस भाव से चीनी बेचे कि बीस परसेंट का लाभ होगा? देखो शॉर्ट ट्रिक बताता हूं बेटा, बीस परसेंट का लाभ मतलब क्या हो गया? हंड्रेड परसेंट क्रय मूल्य और प्लस बीस परसेंट यानी वन ट्वेंटी परसेंट।
पंद्रह परसेंट नुकसान का मतलब क्या हो गया, हंड्रेड परसेंट आपका हो गया क्रय मूल्य और माइनस पंद्रह परसेंट यानी कि पचासी परसेंट, ठीक। तो कहने का मतलब यह है ये पचासी परसेंट की वैल्यू, एटी फाइव परसेंट की वैल्यू दी गई है थर्टी फोर, आपको निकालना है वन ट्वेंटी परसेंट की वैल्यू। गुरुजी का जंतर सीधा लगाओ, वन ट्वेंटी ऊपर रखो, पचासी नीचे रखो और सीधा चौंतीस सौ चौंतीस से कर दो गुणा बेटा, तुरंत एक झटके में जवाब आ जाएगा सत्रह दूना चौंतीस और ये सत्रह पंचे पचासी, पाँच से काटा तो ये कट ही जाएगा, बिल्कुल कटेगा, चौबीस पंचे एक सौ बीस, चौबीस दूना अड़तालीस। तो जब वो अड़तालीस रुपए में बेचेगा तो बीस परसेंट का प्रॉफिट होगा। सीधा बेटा एक लाइन में आंसर आ गया, देखा। तो गुरुजी का जंतर बड़ा कमाल का है, आपको याद रखना है कि जिसकी वैल्यू निकालनी है उसको ऊपर रखनी है, जितने परसेंट की वैल्यू निकालनी है, जितने परसेंट की वैल्यू दी गई है उसको नीचे रखना है और उस परसेंटेज की जो वैल्यू दी गई है उसको बगल में रख करके गुणा कर देना है, सिंपल है ना। साठ पंखों का लागत मूल्य पचहत्तर पंखों के विक्रय मूल्य के बराबर है, यानी कि the cost price of sixty fans, तो cost price of sixty fans is equal to selling price of seventy five fans, ठीक है। तो हानि प्रतिशत कितना है ये निकालना है। अब इस केस में क्या करेंगे, पंद्रह चौके साठ, पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, तो सीपी अपॉन एसपी निकाल लेंगे, तो सीपी अपॉन एसपी चार इधर आ जाएगा तो ये हो जाएगा फाइव बाई फोर। यानी हम यहां से देख रहे हैं भाई कि एसपी है चार रुपए, सीपी है पांच रुपए, तो पांच रुपए में खरीद करके चार रुपए में बेचा तो एक रुपए का नुकसान हुआ, कितने रुपए के ऊपर, पांच रुपए के ऊपर, तो one by five into hundred यानी कि ट्वेंटी परसेंट का लॉस हो गया उसको, ठीक है। अगला क्वेश्चन, ये नहीं करना बेटा, इसको छोड़ देना, ठीक है, इसको छोड़ देना। ये देखते हैं, रुक जाओ, चलो यहां देखो बेटा, ये करो पहले। गेंदलाल ने अपने कर्मचारी को एक सामान को आठ परसेंट के लाभ पर बेचने को कहा, लेकिन कर्मचारी ने उसे बीस परसेंट के लाभ पर बेच दिया और अतिरिक्त छत्तीस रुपए अपने पास रख लिए, तो सामान का क्रय मूल्य, समझना बेटा, क्रय मूल्य सौ परसेंट है, ठीक है ना, ठीक है। तो गेंदलाल ने अपने कर्मचारी को बोला कि आठ परसेंट के लाभ पे बेच देना, यानी कि एक सौ आठ परसेंट पे बेच देना, लेकिन कर्मचारी बड़ा चालाक था, उसने कहा जी थोड़ा और एक्स्ट्रा बेच देते हैं, तो उसने बीस परसेंट के प्रॉफिट पे बेच दिया, यानी कि वन ट्वेंटी परसेंट पे बेच दिया, है ना। तो जब उसने वन ट्वेंटी परसेंट पे बेचा बेटा, तो कितने का डिफरेंस आ गया, अंतर कितने का आ गया, एक सौ बीस में से एक सौ अस्सी एक सौ आठ माइनस कर दो, तो डिफरेंस आपका आ गया बारह परसेंट का, और इस बारह परसेंट की वैल्यू है छत्तीस रुपए, ठीक है, छत्तीस रुपए। आपको हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकालनी है, तो hundred upon twelve into thirty six इधर कर दो, बारह तिहाई छत्तीस, तीन सौ रुपये आपका आ गया क्रय मूल्य, सीधा सीधा जवाब आ गया ये ऑप्शन। कोई फॉर्मूला वॉर्मूला यूज नहीं कर रहा हूं, देख लो धड़ाक धड़ाक ऐसे क्वेश्चन लगते जा रहे हैं बेटा, तो इस तरीके से लगाओगे तो लग जाएगा।
एक दुकानदार अपनी तीन चौथाई वस्तुओं को 25 परसेंट के लाभ पर तथा शेष वस्तुओं को खरीदी कीमत पर बेचता है तो पूरी खरीदी बिक्री को कितने प्रतिशत पूरी पूरी खरीदी बिक्री को कितने प्रतिशत का लाभ हुआ? अरे यार, यहाँ लिखना, यहाँ ये लिखना चाहिए बेटा, मैं थोड़ा सा ग्रामर मिस्टेक है। यहाँ ये लिखना है कि पूरी खरीद बिक्री में कितने प्रतिशत का लाभ हुआ? देखो बेटा समझो, तीन चौथाई वस्तुओं को 25 परसेंट के लाभ पे बेचता है, ठीक? यानी मान लो चार सामान खरीदा तो चार में से तीन को 25 परसेंट के लाभ पे बेच दिया और एक को उतने पे ही बेच दिया, ठीक? मान लो चारों सामान एक एक रुपए, सौ सौ रुपए का खरीदा था, ऐसा समझो, या तो ऐसे समझो बेटा, मैं बता रहा हूं आपको, हाँ, एक सामान का मूल्य मान लो सौ रुपया था, ठीक है, तो तीन को उसने, एक सामान का क्रय मूल्य सौ रुपया था तो चार सौ में उसने टोटल खरीदा था, चार सौ में खरीदा था, ठीक है, ऐसे सौ मान के लगाओ, मानो एक सामान का मूल्य सौ रुपया था, क्रय मूल्य यानी कि सीपी, तो चार सौ में खरीदा था और पच्चीस परसेंट के लाभ पे बेच रहा है, तो यानी एक सौ पच्चीस रुपए प्रति सामान के हिसाब से वो बेच रहा है। तो तीन को तो एक सौ पच्चीस रुपए के हिसाब से बेचा, यानी कि तीन सौ पचहत्तर रुपए, जबकि एक सामान को उसने खरीद मूल्य पे बेच दिया, मतलब क्रय मूल्य पर ही बेच दिया, तो यानी एक सामान को उसने सौ रुपए में बेचा, तो टोटल उसका एसपी कितना हो गया, टोटल सेलिंग प्राइस हो गया तीन सौ पचहत्तर प्लस सौ यानी कि चार सौ पचहत्तर, और टोटल सीपी कितना था चार सौ रुपए, चार सौ रुपए में खरीदा, चार सौ पचहत्तर में बेचा, तो पचहत्तर रुपए का प्रॉफिट उसको मिला। लेकिन परसेंटेज प्रॉफिट निकालोगे तो सेवेंटी फाइव अपॉन चार सौ में खरीदा था तो पचहत्तर बटे चार सौ और गुणे सौ, ठीक है। यहां से देखो ये हो जाएगा आपका सोलह दशमलव कितना हो गया, आ, चार से काटोगे चार एक चार, चार और ये पैंतीस, चार उठे बत्तीस, अट्ठारह दशमलव सात पाँच, eighteen point seven five percent हो गया, ठीक है, ऑप्शन सी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन क्या कहता है बेटा, किसी वस्तु का सेल्स टैक्स सहित 1260 मूल्य है, ठीक है, सेल्स टैक्स की दर पांच परसेंट है, यदि दुकानदार 20 परसेंट लाभ अर्जित करता है तो वस्तु का लागत मूल्य ज्ञात कीजिए। समझना मेरी बात बेटा, लागत मूल्य कॉस्ट प्राइस आपसे कह रहा है। अब सेल्स टैक्स कब लगता है पता है? सेल्स टैक्स बेटा जितने में कोई दुकानदार बेचता है ना, विक्रय मूल्य पर सेल्स टैक्स लगता है, ठीक है। तो वैसे भी ये भी हार्ड ही क्वेश्चन है, लेकिन चलो करा दे रहा हूं। तो किसी वस्तु का सेल्स टैक्स सहित इतना मूल्य है और सेल्स टैक्स की वैल्यू है पांच परसेंट, तो समझो इसको बेटा जल्दी से मैं कराता हूं, नहीं समझ में आया तो भी दिक्कत नहीं है। देखो सेल्स टैक्स है पांच परसेंट है, आपको निकालना है विक्रय मूल्य, तो सेलिंग प्राइस आप निकालोगे, सेलिंग प्राइस की वैल्यू निकालनी है तो आप पांच परसेंट सेल्स टैक्स है ना, तो बारह सौ साठ गुणे सौ बटा एक सौ पाँच कर दो। एक सौ पाँच इसलिए कर रहे हैं क्योंकि पांच सेल्स टैक्स है, सौ परसेंट की वैल्यू निकालना है मतलब विक्रय मूल्य वाला। अब यहाँ कंफ्यूज मत होना कि अभी तो क्रय मूल्य को सौ परसेंट मान रहे थे, ठीक है।
इसको दूसरे तरीके से कराता हूँ बेटा, तुम फिर यहाँ कंफ्यूज हो गए, रुक जाओ। इसको मैं एक्स मान के कराता हूँ आपको, नहीं तो फिर कंफ्यूजन बढ़ेगी। बारह सौ साठ रुपया टैक्स सहित मूल्य है और क्या कह रहा है, बीस परसेंट का लाभ हुआ है तो क्रय क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। देखो बेटा समझो, हमने मान लिया क्रय मूल्य है एक्स रुपया, ठीक, बीस परसेंट का लाभ हुआ है तो प्लस ट्वेंटी परसेंट का लाभ अगर हुआ है तो एक्स का ट्वेंटी परसेंट तो x into twenty by hundred, तो यानी कि ये हो गया एक्स बाई फाइव का प्रॉफिट हुआ है। यानी विक्रय मूल्य क्या होना चाहिए बोलो बेटा, इन दोनों को मिलाकर के विक्रय मूल्य बनेगा। ये आपका सीपी है, ये आपका प्रॉफिट है, तो S P is equal to हो जाएगा x plus x by five, यानी कि सिक्स एक्स बाई फाइव, ये आपका सेलिंग प्राइस हो गया। समझ में आ रही बात? अब मैंने कहा कि इस सेलिंग प्राइस पे टैक्स लगता है तो टैक्स पांच परसेंट लग रहा है, तो इस पे जो टैक्स लगेगा वो पांच परसेंट, तो six x upon five into मतलब सेलिंग प्राइस मतलब जितना बेचना चाह रहा है उस पर टैक्स लगा है, और फाइनल उसके बाद जितने में बेचा है वो अलग बनेगा, ठीक है। तो इस पे जो है कितना पाँच परसेंट टैक्स लगा है तो फाइव बाई हंड्रेड, पाँच परसेंट हो गया तो पाँच से पाँच कट गया, यानी कि आप ये कर लो सिक्स एक्स बाई हंड्रेड का टैक्स लग गया, ठीक, सिक्स एक्स बाई हंड्रेड का आपका टैक्स लग गया बेटा, और इतना सेलिंग प्राइस उसका था, तो फाइनल जो निकल के आ रहा है ना, इन दोनों को जोड़ दो तो सिक्स एक्स अपॉन फाइव और plus six x by hundred, तो बीस छक्का एक सौ बीस, यानी कि एक सौ छब्बीस एक्स बटा एक मिनट, एक सौ छब्बीस एक्स बटा सौ बराबर आपका आ रहा है, इसके बराबर करना पड़ेगा आपको बारह सौ साठ के बराबर, तो is equal to बारह सौ साठ। यहाँ से देखो ये सौ इधर चला जाएगा, एक सौ छब्बीस से छब्बीस, यानी कि एक्स is equal to एक हज़ार, तो यानी कि क्रय मूल्य आपका हो गया एक हज़ार रुपये, यहाँ से निकल जाएगा, ठीक है बेटा। इसको मत करना, छोड़ ही दो, ज़्यादा कंफ्यूज हो गया फालतू में exam टाइम में ये नहीं करना है ना, इसको करना मत। वैसे मैंने आंसर आपको बता दिया कि एक हज़ार रुपये आ रहा है, ये वाला कर लो। यदि हानि बिक्री कीमत की एक बटे चार है तो हानि प्रतिशत, बिक्री की कीमत की एक बटे चार हानि है, यानी कि लॉस इज इक्वल टू जो बिक्री की कीमत है एसपी का एक बटे चार है, तो loss is equal to SP into one by four दिया हुआ है, ठीक। आपको हानि प्रतिशत चाहिए, तो हानि प्रतिशत के लिए आपको चाहिए सीपी भी चाहिए, तभी तो हानि प्रतिशत निकालोगे, ठीक है। तो आप ऐसा करो कि लॉस एसपी को इधर लेके आ जाओ, तो loss upon SP is equal to one by four, यानी यहां से दिख रहा है कि लॉस एक रुपये का हुआ है, एसपी चार रुपया है, ठीक। तो आप सीपी निकाल सकते हो, कैसे? सीपी ऐसे निकाल लोगे कि CP is equal to SP plus loss, तो फोर प्लस वन यानी कि सीपी पांच रुपए का हो गया, ठीक है, पांच रुपए सीपी आपका हो गया, एक रुपए का लॉस हुआ है तो लॉस परसेंटेज निकाल लोगे एक बटे पांच गुना सौ, बीस परसेंट, बी ऑप्शन, ठीक है। इस तरीके से बेटा हमने सारे क्वेश्चन इसके कर लिए, लेकिन चार तीन चार क्वेश्चन, जैसे एक अभी ये वाला एक हो गया, ये वाला, इसको नहीं करना है। तीन चार क्वेश्चन मैंने बेटा वैसे क्योंकि इसको एक कॉम्प्रहेंसिव वो मटेरियल बनाने के लिए ताकि सारे तरफ के, सारे तरह के क्वेश्चन हो जाए, मैंने इसमें सारे क्वेश्चन डाल रखे थे, लेकिन मुझे लगता है अभी ज़रूरत नहीं है इन सब चीज़ों की, आपके लेवल का है भी नहीं अभी ये। तब इस इन क्वेश्चन की प्रैक्टिस तब करते हैं जब हमारे पास टाइम काफ़ी होता है, लेकिन चूंकि हम रिवीजन कर रहे हैं तो इसलिए इसकी ज़रूरत है नहीं, इसलिए मैंने इसको हटा दिया। वैसे बता दिया है मैंने, फिर भी आपको मैं कहता हूँ रिकमेंड तो यही करूँगा कि ये क्वेश्चन छोड़ देना, बिल्कुल भी करने की ज़रूरत नहीं है। ये ट्वेंटी वन वाला मत करना, ठीक है। इसके बाद ये जो मैंने छुड़वाया है ये क्वेश्चन, ये एटीन वाला मत करना। उसके बाद एक और छुड़वाया है ना फोर्टीन वाला, ये मत करना, ठीक है। ये भी कितने भाई बहुत सारे क्वेश्चन छुड़वा दिए यार मास्टर ने, पांच क्वेश्चन छुड़वा दिए, ठीक है, कोई बात नहीं बेटा। तो ये पांचों क्वेश्चन मत करना और बाकी को अच्छे से कर लेना, लेकिन जितने कर रहे हो बाकी अच्छे से कर लेना। I hope कि ये आपको समझ में आया होगा। ये पूरा डीपीपी मतलब पूरा ये जो आरटीपी का शीट है, आरटीपी की शीट ये आपको अच्छे समझ में आई होगी बेटा। प्रैक्टिस करते रहो, शीट सारे सॉल्व करते रहो, बाकी एक्स्ट्रा मटेरियल जो भी आपको मिलते हैं, जो भी अपनी बुक से करना हो, गाइड से करना हो, मॉक टेस्ट, मॉडल पेपर, जहां से भी करना हो, लगातार करते रहना है, भिड़े रहना है, ठीक है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अलविदा, धन्यवाद, जय हिंद।